Hello everyone, welcome to the new video from StudyBuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज की वीडियो जो है हमारी नो योर MBA कॉलेज की सीरीज़ की, उसके अंदर हम एक बहुत ही प्रेस्टीजियस दिल्ली एनसीआर का कॉलेज जो कि है institute of management technology, in short IMT Ghaziabad के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही टाइम एंड अगेन इस कॉलेज ने अपने आप को प्रूव किया है और प्रेस्टीजियस कॉलेजेस की अगर हम लिस्ट बनाएं तो डेफिनेटली IMT का नाम उसके अंदर एक काफ़ी अच्छी पोजीशन के ऊपर आता है। सो, आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कम्प्लीटली इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में, इसके कैंपस के बारे में, Eligibility के बारे में, कौन-कौन से एग्जाम्स लेता है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, स्कॉलरशिप्स क्या है, प्लेसमेंट्स क्या हैं, समर प्लेसमेंट्स क्या हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पे ज़रूर कनेक्ट हो जाना बिकॉज हम इंस्टाग्राम पे डेली बेसिस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कंटेंट पोस्ट करते हैं। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है StudyBuzz अंडरस्कोर एजुकेशन और हमारे फेसबुक ग्रुप का नाम है StudyBuzz. फ्रेंड्स, अगर आप StudyBuzz के Pendrive कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो आपको इसकी कंप्लीट डिटेल्स हमारी वेबसाइट के ऊपर जो कि है W W W dot study buzz dot co dot in, वहाँ जाके मिल जाएगी। वहीं आप अपना ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हो। And friends, Pendrive course के सबसे अच्छे फीचर्स ये हैं कि ये डायरेक्ट प्लग एंड प्ले है, आपको E-books की फैसिलिटी मिलती है, कोई इंटरनेट नहीं चाहिए, सारी टेस्ट सीरीज मिलती है, अनलिमिटेड टाइम आप देख सकते हो, twenty four by seven doubt forum है, बेसिक मॉडरेट एडवांस लेवल के अंदर क्वेश्चंस डिवाइडेड है और सारे के सारे एग्जाम्स को ये कवर करता है। इसी के साथ हर Pendrive के साथ मिलता है आपको एक पोर्टल जिसके अंदर आपको E-books की फैसिलिटी मिलती है, आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलते हैं जो कि basic moderate and advance level तक के होते हैं, आपको सेक्शनल मॉक्स मिलते हैं LRDI, Verbal and Quants के, आपको वीकली जीके के Current affairs टेस्ट मिलते हैं, आपको फुल एंड मॉक्स मिलते हैं कैट के, स्नैप के, जैट के, IFT के, एनमैट के, टिसनेट के और बाकी सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के भी। इसके अलावा आपको एक study planner का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, आप अपनी डेडलाइन सेट कर सकते हो, क्वेश्चंस को टैग कर सकते हो, अपने डेली एफर्ट्स को एडजस्ट कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, अपने गोल्स को डेली बेसिस पे अचीव कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसके रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारी हेल्पलाइन नंबर double nine five eight nine three double seven zero five पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें institute of management technology in short IMT की, तो इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1980 के अंदर गाजियाबाद के अंदर और इसको इंडिया का एक प्रीमियर AACSB एक्रेडिटेड ये मैनेजमेंट स्कूल है विद अ डिस्टिंक्ट फोकस कि ये लीडरशिप ग्रूम करता है through innovation, execution and social responsibility. जो IMT Ghaziabad है ये कंसिस्टेंटली रैंक हुआ है among the top management institutes in the country and जो इसका एल्मा मैटर है उसके अंदर मोर देन 1000 से ज़्यादा एग्जीक्यूटिव्स यानी कि कॉर्पोरेट सूट एग्जीक्यूटिव्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ प्रोफेशनल्स हैं जो लीडरशिप पोजीशंस के अंदर काम कर रहे हैं across various organisations in India and around the world. And की बिजनेस फंक्शंस के अंदर वो काम कर रहे हैं, for example sales, operations, HR, consulting, information technology, marketing, finance among others. इन सारी डोमेन्स के अंदर यहाँ के बच्चे गए हैं जिन्होंने बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म किया है और लीडरशिप और मैनेजमेंट पोजीशन के अंदर आज वो लीड कर रहे हैं। अगर फ्रेंड्स हम बात करें इसके कैंपसेस की, तो आईएमटी का सबसे मेन, सबसे पुराना जो कैंपस है वो इनका गाजियाबाद का कैंपस है। आज की वीडियो के अंदर हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन गाजियाबाद के कैंपस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जल्दी ही मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं इनके हैदराबाद और नागपुर वाले कैंपसेस के बारे में भी डिस्कस करूंगा। सो आज के वीडियो के अंदर हम थॉरली गाजियाबाद के बारे में बात करेंगे। अगर फ्रेंड्स हम बात करें इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स की, तो इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स ये कौन-कौन से ऑफर करता है? वैसे मेजर मेजर इसके चार प्रोग्राम्स हैं। सबसे पहला इनका जनरल पीजीडीएम है, post graduate diploma in management, जिसको हम जनरल पीजीडीएम कहते हैं। दूसरा इनका पीजीडीएम इन मार्केटिंग, तीसरा है पीजीडीएम इन फाइनेंस और चौथा है, अ, PGDM banking and financial services. ये इनके चार मेजर प्रोग्राम्स हैं। इसके अलावा इनका एक और प्रोग्राम है जो है PGM DCP, dual country programme, जिसके अंदर ये कुछ टाइम के लिए बच्चों को दुबई भी लेके जाते हैं। इनका एक कैंपस दुबई के अंदर भी है, सो वहां पे ये लेके जाते हैं, वहां पे इंटरनेशनल इमर्जन बच्चों को मिलता है, वहां पे बच्चे पढ़ते हैं, वो इनका अलग प्रोग्राम है। तो फ्रेंड्स अगर हम इनके पीजीडीएम और बाकी सारे जो एलाइड पीजीडीएम courses हैं इनकी Eligibility के बारे में बात करें तो इनकी Eligibility ऑलमोस्ट वही है जो हर कॉलेज की होती है कि आपके पास मिनिमम थ्री इयर्स की बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, एटलीस्ट उसके अंदर फिफ्टी परसेंट मार्क्स या इक्विवेलेंट सीजीपी होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। उसके बाद जो बच्चे फाइनल ईयर के अंदर हैं अपनी ग्रेजुएशन के, वो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, लेकिन subject to obtaining minimum marks होने चाहिए उनके। अगर ग्रेजुएशन में उनके जब मिनिमम मार्क्स आ जाएंगे, यानी कि जो मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, तो उनका एडमिशन जो प्रोविजनल है वो परमानेंट हो जाएगा। उसके बाद अगर आपको गाजियाबाद वाले कैंपस के अंदर एडमिशन लेना है तो वहां पे सिर्फ ये दो एग्जाम्स एक्सेप्ट करता है, कैट और जैट। इन केस अगर आप सी मैट के थ्रू अप्लाई करना चाहते हो तो सी मैट के फॉर्म के थ्रू आप हैदराबाद एंड नागपुर के अंदर अप्लाई कर सकते हो, apart from CAT and XAT, यानी कि हैदराबाद एंड नागपुर के अंदर कैट, जैट और सी मैट तीनों कंसिडर होंगे, लेकिन गाजियाबाद वाले कैंपस के अंदर सिर्फ कैट और जैट ही कंसिडर होते हैं। इसके अलावा आपको इसका सेपरेट एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा और फी भरनी पड़ेगी, जो कि टू थाउजेंड रुपीज़ प्लस में जो एडिशनल चार्जेस होते हैं। अगर आप इसका ये सेपरेट फॉर्म और फीस नहीं भरते तो आपको फिर आईएमटी कंसिडर नहीं करेगा फॉर एडमिशन प्रोसेस। तो फ्रेंड्स अगर हम सीट मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो सबसे अच्छी बात यह है आईएमटी के अंदर बहुत सारी Seats हैं। फॉर एग्जांपल जनरल पीजीडीएम के अंदर अप्रॉक्स थ्री सिक्सटी Seats हैं, जो इनका फाइनेंशियल मैनेजमेंट है उसके अंदर सिक्सटी Seats हैं, मार्केटिंग के अंदर वन एटी Seats हैं, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज के अंदर सिक्सटी Seats हैं, यानी कि काफ़ी काफ़ी लार्ज नंबर ऑफ Seats आपको IMT Ghaziabad के अंदर देखने के लिए मिलती है, जिसमें से एक सीट आपको अपनी कन्वर्ट करनी है।
अगर फ्रेंड्स हम मेथड ऑफ सिलेक्शन के बारे में बात करें तो शॉर्ट लिस्टिंग इनका प्रोसेस क्या है कि पहले तो ये देखते हैं exceptional profile according to their information brochure, according to their admission brochure. तो उन्होंने कहा कि बेसिक Eligibility के apart and sound academic scores के अलावा ये at least one of the following capabilities बच्चों के अंदर होनी चाहिए। क्या कि बैचलर्स कोई ऐसी डिसिप्लिन के अंदर हो from a repute, uh, reputable and premium under graduate college, university या इंस्टीट्यूट विद इन इंडिया, यानी कि आपकी बैचलर्स किसी अच्छी यूनिवर्सिटी या कॉलेज से होने चाहिए, या आपका एक्सेप्शनल वर्क एक्सपीरियंस हो, यानी कि, uh, for example apart from Eligibility criteria आप वर्क कर रहे हो किसी लीडिंग नेशनल या फॉरेन मल्टीनेशनल के अंदर, मिनिमम आपका 2 इयर्स का या 24 मंथ्स का after graduation full time work ex है, ठीक है, उसी को ही कंसिडर किया जाएगा। अगर आप internship, articleship, part time work या लाइव प्रोजेक्ट को, इन सबको वर्क एक्स के अंदर कंसिडर नहीं किया जाता, सिर्फ full time work ex after graduation को ही कंसिडर किया जाएगा। या हाई टेस्ट स्कोर आपके हो, फॉर एग्जाम्पल कैट में, जैट में या सीमैट में, CMAT only for Hyderabad and Nagpur. So किस तरीके से इसकी कट ऑफ रहती है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें कि ये क्या-क्या चीज़ें देखता है, तो आपके सामने सबसे पहले ये टेस्ट करेंगे क्रिटिकल थिंकिंग, यानी कि क्रिटिकल एंड एनालिटिकल स्किल्स ये चेक करेंगे थिंकिंग के, रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स देखेंगे ये, इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी चेक करेंगे। उसके बाद जब ये बच्चों का पर्सनल इंटरव्यू करवाएँगे तो पर्सनल इंटरव्यू के अंदर ये कम्युनिकेशन एंड इंटरपर्सनल स्किल्स देखेंगे, डोमेन नॉलेज देखेंगे, analytical and problem solving skills देखेंगे, business affair and general awareness देखेंगे and future potential for employability को भी ये देखेंगे, आपके अकेडमिक स्कोर्स को ये देखेंगे। उसके अलावा आपके एंट्रेंस एग्जाम कैट, जैट या सीमैट के स्कोर को भी ये देखेंगे, not for the Ghaziabad campus. उसके बाद वर्क एक्स के अंदर ये duration and quality of the work ex देखेंगे एंड एकेडमिक डाइवर्सिटी भी ये देखेंगे कि नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स अगर वो रेप्यूटेड, uh, रैंक कॉलेजेस से यूनिवर्सिटी से हैं और मेरिट से हैं तो उनको भी प्रेफरेंस दी जाएगी ताकि क्लास डाइवर्सिटी मेंटेन रहे। उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम fee structure and cut off के बारे में बात करें तो जो इनका कोर्स है पीजीडीएम का, पीजीडीएम मार्केटिंग का, पीजीडीएम फाइनेंस एंड बीएफएस का जो कोर्स है उसकी जो फीस स्ट्रक्चर है वो 2 इयर्स की 20 लाख रुपीज है। लेकिन बीएफएस वाले प्रोग्राम के अंदर आपको मैंडेटरी इंटरनेशनल इमर्जन में जाना होता है, ये यूरोप लेके जाते हैं, जिसकी एडिशनल फी 5 लाख रुपीज होती है। और अगर हम मिसलेनियस एक्सपेंसेस भी जोड़ ले तो minimum to minimum 3 to 4 lakh rupees हमारे मिनिमम एक्सपेंसेस लगने हैं। तो यानी कि अगर हम जनरल पीजीडीएम के बारे में बात करें, ठीक है, so that is somewhere around 23 to 25 lakhs. और अगर हम बीएफएस वाले प्रोग्राम के बारे में बात करें तो टोटल लैंडेड कॉस्ट इसकी समवेयर अराउंड 30 लैक्स के अराउंड हो जाती है। तो अगर हम 20 से 25 लाख रुपीस या 30 लाख रुपीस स्पेंड कर रहे हैं तो हमारी कैसी प्लेसमेंट्स हो सकती है, तो इन सारी चीज़ों को जानना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स अगर हम कट ऑफ के बारे में बात करें कि इनकी कट ऑफ कितनी रहती है, तो सिंस ये कैट और जैट स्कोर एक्सेप्ट करता है तो एक जनरल ट्रेंड है कि 90 प्लस परसेंटाइल अगर आपकी है कैट और जैट के अंदर तो आप IMT Ghaziabad के अंदर अप्लाई कर सकते हो और आपको कॉल आ सकती है।
अगर फ्रेंड्स हम स्कॉलरशिप्स के बारे में बात करें तो बहुत सारी स्कॉलरशिप्स भी है यहाँ पे। फॉर एग्जांपल फाइव परसेंट वाली ट्यूशन फ़ी वेवर वाली स्कॉलरशिप है, फीमेल स्टूडेंट्स को फाइव परसेंट वेवर मिल जाएगा। उसके अलावा और भी कुछ स्कॉलरशिप्स एंड स्कीम्स हैं जिनका फ़ायदा ले सकते हो, जिसकी वजह से जो आपकी फीस स्ट्रक्चर है उसके अंदर आपको थोड़ा रिलीफ मिल सकता है। और मोर ओवर आपके लिए बहुत सारे फाइनेंस की अपॉर्चुनिटीज यानी कि लोन की, एजुकेशन लोन की फैसिलिटीज भी है। IMT Ghaziabad के कई सारे बैंक्स के साथ टाई अप है जिसके साथ आपको इजीली ये अमाउंट लोन के ऊपर भी मिल जाएगा और आपको ये पे करना होगा जब आपकी जॉब लग जाएगी, उसके बाद से आपको ये पे करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम समर प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें तो इस कॉलेज की समर प्लेसमेंट्स क्या रही हैं, तो हाईएस्ट स्टाइपेंड था वो थ्री लाख रुपीज़ का था। जो मीडियन स्टाइपेंड था वो आप देख सकते हो फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का था और जो एवरेज स्टाइपेंड था वो सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ का था। अगर फ्रेंड्स हम बैच प्रोफाइल के बारे में बात करें तो 84 परसेंट बच्चे मेल्स थे, 16 परसेंट बच्चियाँ फीमेल्स थी। ग्रेजुएशन में 60 परसेंट इंजीनियर्स थे, 40 परसेंट नॉन इंजीनियर्स थे और वर्क एक्स में 60 परसेंट बच्चे फ्रेशर्स थे एंड 40 परसेंट बच्चे एक्सपीरियंस थे। अगर हम सेक्टर वाइज के बारे में देखें तो मैक्सिमम बच्चे बी एफ एस I के अंदर गए हैं, फिर मैन्युफैक्चरिंग एंड इंजीनियरिंग के अंदर गए हैं, फिर F M C G, I T और कंसल्टिंग कंसल्टिंग के अंदर, और बाकी सारे अगर हम सेक्टर्स देखें तो उनमें भी थोड़े बहुत बच्चे गए हैं, चाहे मीडिया हो, सर्विसेज हो, रिटेल हो, ई कॉमर्स हो, एजुकेशन हो या ऑटोमोबाइल हो। अगर फ्रेंड्स हम फाइनल प्लेसमेंट्स के बारे में बात करें तो प्रोग्राम वाइज डेटा आपकी स्क्रीन के सामने है। अगर हम जनरल प्रोग्राम के बारे में बात करें पीजीडीएम के, तो ओवरऑल एवरेज इनकी अप्रॉक्सीमेटली 15.5 थी। जो मीडियन था वो 14.75 था। जो एवरेज 25 परसेंट, टॉप 25 परसेंट बच्चे जो थे उनका 21 था। हाईएस्ट ऑफर ऑलमोस्ट 29.5 का था और हाईएस्ट इंटरनेशनल ऑफर 62 का था। अगर हम बीएफएस वाले प्रोग्राम के बारे में बात करें तो जो एवरेज था वो 14.76 था, मीडियन 13 था, एवरेज टॉप 25 परसेंट बच्चों का 21.19 था और जो हाईएस्ट ऑफर था वो 27.75 का था। अगर फ्रेंड्स हम देखें तो इन्होंने रिकॉर्ड प्लेसमेंट्स करवा दिए हैं 517 बच्चों की इन 17 डेज और ये सारा का सारा डेटा हम देख ही चुके हैं कि 100 परसेंट हाइक हुआ है हाईएस्ट सीटीसी के अंदर इस साल एंड 21 23 परसेंट हाइक हुआ है इनका एवरेज सीटीसी के अंदर। टॉप 10 परसेंट बच्चों का जो सीटीसी रहा है एवरेज वो 24.99 रहा है एंड टॉप 20 परसेंट बच्चों का 21.80 रहा है। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हमने कंप्लीट डिस्कशन IMT Ghaziabad के बारे में कर लिया है। अब आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस कॉलेज के बारे में है कि कौन कौन से एग्जाम्स लेता है, क्या फीस स्ट्रक्चर है, क्या प्लेसमेंट्स है, क्या स्कॉलरशिप्स हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना। ऐसी वीडियोस हम फ्यूचर में और बनाते रहेंगे। आप अपने सजेशंस नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर भी दे सकते हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें whatsapp या ईमेल भी कर सकते हो। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पर ज़रूर कनेक्ट हो जाना। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz underscore education. So thanks a lot friends, all the best, God bless you.